आपका स्वागत है अपने चैनल DOER में। दोस्तों आज का जो हमारा RANKER SERIES है वो है RANKER SERIES नंबर 47। और जो बच्चे नए हैं मैं दोस्तों उनको ये बता दूं कि ये RANKER SERIES बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका इम्पोर्टेंस इस तरह है दोस्तों कि देखिए जो आपके मार्केट में अवेलेबल हैं, बहुत सी गाइड्स वगैरह अवेलेबल हैं, तो उसमें क्या है कि वो जो एडिशन होते हैं, तो जैसे कोई बुक का पब्लिकेशन होता है वैसे ही वो उस चीज़ पे एडिशन करते हैं। कहने मतलब वहाँ कुछ क्वेश्चन जो आए हैं वो एडिशन करेंगे और फिर से उस बुक को वो चीज़ वहाँ पे निकाल लेंगे। तो अगर आप देखोगे तो जो मार्केट में अवेलेबल है गाइड्स वगैरह, तो उसमें जो mcqs वगैरह हैं वो उसी लेवल के हैं, उसी लेवल के चलते आ रहे हैं। उसमें थ्योरी उन्होंने बहुत ज़्यादा डाल दी है और mcqs बिल्कुल कम डाले हैं। तो दोस्तों अगर आप उस पूरी बुक को भी लगा लेते हो फिर भी आपके चांसेस वहाँ पे नहीं बन पाएंगे कि आपकी वहाँ पे अच्छी रैंक आए। तो इसलिए दोस्तों ऐसा कोई सोर्स है नहीं, अवेलेबल नहीं है जहाँ पे बहुत अच्छे mcqs मिलें। तो ये जो mcqs कलेक्शन है दोस्तों, उसमें इस चैनल में मैं आपको बिल्कुल प्राउडली कह सकता हूँ कि इस चैनल में जो mcqs का कलेक्शन है वो बहुत अच्छा है। उसमें हम लोग सबसे ज़्यादा ध्यान देते हैं, क्योंकि हमें पता है दोस्तों कि जैसे आपका मैथ्स होता है वैसे ही ये चीज़ है जहाँ पे आप जितना ज़्यादा mcqs आप अटेम्प्ट करोगे, अच्छे mcqs अटेम्प्ट करोगे, उतने ज़्यादा आपके चांसेस बन जाएंगे वहाँ पे अच्छी रैंक लाने के लिए। क्वालिफाई दोस्तों आप जितने भी यहाँ पे आए हो सब कर जाओगे, अभी आपके पास पर्याप्त टाइम है। मैं सबको यहाँ पे एज अ एवरेज स्टूडेंट चलता हूँ, ये समझ के कि सब कोई एवरेज स्टूडेंट हो, और उस तरह ही मैं यहाँ पे ट्रीट करता हूँ। यहाँ पे कोई ऐसा नहीं है कि मैं समझ रहा हूँ कि जो टॉपर है तब वो कर पाएगा, क्योंकि ये दोस्तों एक्सपीरियंस है, हर साल यहाँ से बहुत बच्चे निकलते हैं, 100 के करीबन बच्चे निकलते हैं, और बहुतों की वीडियो अपलोडेड भी है। बहुत से बच्चे यहाँ पे शाइनेस के मारे वो वीडियो नहीं दे पाते हैं, बस वो ये कहते हैं कि अपना जो स्कोर कार्ड है वो मुझ तक भेज देते हैं। लेकिन दोस्तों रियलिटी है कि यहाँ बहुत से बच्चे निकलते हैं और उनका भी यही चीज़ मानना है दोस्तों कि जो RANKER SERIES है इस प्लेटफॉर्म में वो सबसे बेस्ट है, क्योंकि उनकी प्रिपरेशन में वो बहुत मददगार रही है। लेकिन अभी तक उनको कभी भी जो pdf फॉर्म में है वो चीज़ वहाँ पे अवेलेबल नहीं हो पाई, जिसकी वजह से कि वहाँ पे जो उनकी रैंक है वो और अच्छी हो सकती थी। ऐसा मुझे काफ़ी स्टूडेंट पहले ही बता चुके हैं जो सब क्वालिफाई हुए हैं, और इस बार भी बहुत बच्चे ये कहते रहे हैं कि pdf अवेलेबल करा दी जाए। तो दोस्तों जितनी भी pdf है यहाँ पे 40 अराउंड्स pdf है RANKER SERIES की जो हमने कंपाइल कर दी है, और उसको कंपाइल करने में मतलब कि काफ़ी इसमें मशक्क़त आई है, काफ़ी लेथर्जेटिक काम था ये, फिर भी उसमें लगे रहे बराबर और उसको यहाँ पे कंप्लीट कर दिया है कि pdf फॉर्म में। और बेस्ट फॉर, उस चीज़ का ये है कि आप जब अपने मोबाइल में भी उस चीज़ को चलाओगे तो one question at a time आएगा, बाकी pdf की तरह नहीं है जहाँ पे हौच पौच सा रहता है, फिर पढ़ने का मन नहीं करता। तो यहाँ पे आपके पास डेढ़ हज़ार प्लस क्वेश्चन है और स्क्रीन में आपके पूरे स्क्रीन में जैसे आप एक मूवी देखते हो वैसे ही आपके स्क्रीन में वो वहाँ पे क्वेश्चन अपीयर होंगे, वन बाय वन होंगे, जिसको आप आराम से पढ़ सकते हो और वहाँ पे उसका आंसर आप नोट डाउन कर सकते हो। और दोस्तों उसके आपको पता ही होगा कि हमारे चैनल में ये सारे RANKER SERIES हमने अभी फ्री कर रखे हैं, बिल्कुल फ्री है, आप इसको देख सकते हो। आप इस पर यहाँ से सीख सकते हो। लेकिन सबसे बड़ी दिक्कत क्या थी कि इसमें थोड़ा टाइम वेस्टेज होता था स्टूडेंट का। उनको जो क्वेश्चन नहीं आते थे वो नोट डाउन करने होते हैं, जैसे हम लोग बराबर बताते हैं, लेकिन वो सब प्रोसेस में उनको टाइम वेस्टेज होता था। तो वो चीज़ वो पहले से कहते रहे हैं। तो अब क्या है कि दोस्तों ये pdf आपको हमने पूरा एक कंपाइल करके एक मतलब कि एक ही उसमें आप एक तरह से कह सकते हो कि ये एक बुक है जहाँ पे टोटल जो पेजेस हैं वो 1500 करीबन पेजेस हैं। तो ये टोटल एक बुक है जिसको सिंपली आप टेस्ट बुकलेट या प्रैक्टिस बुकलेट भी कह सकते हो। तो वो चीज़ आपको pdf के फॉर्म में आपके मेल आईडी या आपके watsapp में आपको अवेलेबल हो जाएगी। आपको सिंपली क्या करना है, उसमें लिखा है RANKER SERIES 1। आप RANKER SERIES 1 वहाँ पे खोलते हैं, पहले आपको वहाँ पे 100 क्वेश्चन मिलते हैं, तो आप उनको अपने मोबाइल में या लैपटॉप में जैसे आप खोलते हो तो पूरे स्क्रीन में आ जाएंगे। आप उसको वन बाय वन जैसे एग्जामिनेशन में होता है उनको आप करते जाइए, आंसर नोट डाउन करते जाइए, जैसे एग्जामिनेशन का बिल्कुल फील आएगा। इसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आपको बिल्कुल वैसा काम नहीं करना है जैसे अभी तक आप देखे हो, बुक खोलो, खुद ही क्वेश्चन लगाओ, खुद ही आंसर। आप सिंपली यूट्यूब पे जाना, वहाँ पे आप डालना RANKER SERIES और सामने डाल देना DOER, तो वहाँ पे हमारा जो RANKER SERIES फर्स्ट है वो वहाँ पे खुल के आ जाएगा। या किसी भी नई वीडियो में या इसी वीडियो के नीचे दोस्तों वो लिंक शेयर किया जा रहा है जहाँ पे सारी वीडियोस हैं रैंकर की, तो आप उनको क्लिक करोगे तो वहाँ पे वन बाय वन उसका आंसर वहाँ पे बताया गया है। तो जब आप उसको देखते हुए और अपना आंसर मिलाओगे तो दोस्तों बिल्कुल एग्जामिनेशन जैसा फील आएगा, आपका जो कॉन्फिडेंस लेवल है वो भी हाई जाएगा। शुरुआत में हो सकता है कि बहुत से क्वेश्चन आप ना कर पाओ, 100 में से दोस्तों हो सकता है कि आप 25-26 ही कर पाओ, लेकिन धीरे-धीरे जब आप इतने ज़्यादा RANKER SERIES करोगे जहाँ पे बहुत अच्छे क्वेश्चन बनाए गए हैं, तो नो डाउट आपका जो वहाँ पे स्कोर है वो दिन ब दिन बढ़ता जाएगा, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता जाएगा और आपकी 1 डिजिट वहाँ पर रैंक आने की पूरी संभावना है। तो दोस्तों यही एक अप्रोच होती है किसी भी एग्जामिनेशन के लिए। और मैं ये बिल्कुल साफ बताता हूँ दोस्तों कि जो बच्चे मुझसे कहते हैं कि मार्केट से कौन सी गाइड ले ली जाए, तो मैंने दोस्तों कभी भी गाइड वहाँ पे नहीं ली है। गाइड कभी भी आपको वहाँ पे जो है अचीवमेंट नहीं दिला सकती है। उसका, अ, सीधा सा मतलब ये है दोस्तों कि गाइड केवल आपको ये बता सकती है कि किस ट्रेंड का क्वेश्चन आता है, लेकिन कभी भी वहाँ पे ऐसा नहीं है कि आप सारा लगा डालोगे तो उसमें से आपको ढेर सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे। ये बिल्कुल गलत थॉट है। एग्जामिनर हमेशा नया क्वेश्चन लाने की कोशिश करता है, पीछे से हो सकता है वो एक दो क्वेश्चन उठा ले, लेकिन जब आप इतने ज़्यादा क्वेश्चन इस प्लेटफॉर्म में ये कर रहे हो तो फिर वो एक दो क्वेश्चन या मैं कहता हूँ 10 क्वेश्चन भी पिछले 10 साल के पेपर्स आते हैं तो वो तो यहाँ सारे मिल ही जाएंगे, क्योंकि वहाँ के तो सारे उठा के रखे ही गए हैं यहाँ पे, ठीक है। उसके सिवा वो तो हमारा एक तरह से आप समझो कि मटेरियल का 4 से 5 परसेंटेज है, जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो तो अपने आप यहाँ पे आ जाती है जब हम सारा वहाँ पे क्वेश्चन उठा के रखते हैं। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है और मैं, आ, मैं ये कह सकता हूँ कि हमारे प्लेटफॉर्म की ये बेस्ट चीज़ है जो हम आपको इस बार दे रहे हैं दोस्तों। अभी तक ये किसी भी बैच में नहीं गई है, जिसकी वजह से दोस्त, आ, उनका यही कहना था कि वो चीज़ अवेलेबल हो जाती तो उनकी अच्छी रैंक आ सकती थी। तो इस बार दोस्तों आपके पास अपॉर्चुनिटी है, ये कंपाइल होकर तैयार हो गई है और इसकी pdf प्लस वहाँ पे जो मेगा टेस्ट वगैरह है तो उसकी भी pdf आपको ये मतलब पूरा कुछ असेंबल होके एक बुक के फॉर्म में, ये समझ लीजिए कि जो pdf है वो बुक ही है दोस्तों। अगर आप डायरेक्ट उसको देखोगे ऑफलाइन मोड में तो वो बुक की वॉल्यूम में है समझिए। तो वो आपको सिंपल दोस्तों थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ में हम लोगों ने रखा है, ताकि वो बिल्कुल भी आपके लिए मतलब कि हैवी ना हो आपके बजट में और अफोर्डेबल हो। तो दोस्तों मेरा यही कहना है कि इस चीज़ को आप मत छोड़िएगा। आज ही तीन चार बच्चे ले चुके हैं, जैसे ही मैंने उसको अपने कम्युनिटी टैब में वहाँ पे पोस्ट किया है तो तीन चार बच्चे ने ले लिया है, वो इसमें लगे हुए हैं और उनको उस चीज़ का बिल्कुल फ़ायदा मिल रहा है, क्योंकि उनका कहना है कि जो RANKER SERIES है वो स्क्रीन में देखते रहे हैं, उसमें से कई बच्चों ने चार पाँच सीरीज़ की भी है। लेकिन अब क्या है कि उनके पास एक मोड है जहाँ पर डायरेक्टली वो एग्जामिनेशन के पहले भी आराम से सारी चीज़ें देख सकते हैं ऑफलाइन मोड में भी, ठीक है। तो इसलिए मैं दोस्तों इसलिए इसमें प्रेशर डाल रहा हूँ कि इस चीज़ को आप ज़रूर ले लें और कोशिश करें कि इसको कंप्लीट करें। बहुत चीप प्राइस है दोस्तों, आप कोई भी बुक लोगे उसमें आप देखोगे कि इतना थ्योरी वो लोग डाल देते हैं जिसका कोई सेंस नहीं होता, क्योंकि आपको उनकी थ्योरी पे भरोसा नहीं होना चाहिए, आपको खुद की सेल्फ स्टडी में भरोसा होना चाहिए, खुद के नोट्स पे भरोसा होना चाहिए। इसलिए आप केवल थ्योरी, उनके थ्योरेटिकल फॉर्म पे आप नहीं जा सकते हो, आपको चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा एमसीक्यू। तो वो, वो लोग इतनी एमसीक्यूज़ नए बना नहीं पाते हैं, वो लोग पुराने एमसीक्यूज़ ही वहाँ पे डालते रहते हैं। तो इसलिए दोस्तों ये बेस्ट है। अगर हम इसको एक बुक के फॉर्म में निकालते फ्यूचर में चल के, जो हम लोगों ने सोचा था, तो दोस्तों रियली ये सबसे मतलब कि आ, मतलब काफ़ी इसका वो हो सकता था, बिक सकती थी ये, ये आप लोग जानते हैं, क्योंकि जो एमसीक्यूज़ की शॉर्टेज है दोस्तों वो बिल्कुल है। जिस समय हम लोग प्रिपरेशन करते थे उस समय तो ये सब चीज़ें थी ही नहीं, गाइड्स वगैरह थी जो हम लोग बिल्कुल यूज़ नहीं करते थे और करनी भी नहीं चाहिए दोस्तों, वो सब लास्ट में करनी चाहिए। वो सब केवल देखने के लिए होती है कि किस तरह का क्वेश्चन वहाँ पे आने वाला है। तो जब आपकी प्रिपरेशन हो जाए तब वो सब करिएगा। फिलहाल के लिए दोस्तों वो सारी चीज़ें यहाँ पे इंक्लूडेड है, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए दोस्तों आपको मेरा नंबर पता ही है, double nine five three seven zero three six nine three, इस पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों RANKER SERIES 47 हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, which of the following drugs was mostly likely be used in the treatment of bronchospasm that is associated with chronic obstructive pulmonary disease. तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन सी ड्रग है जो कि मोस्ट लाइकली यूज होती है for the treatment of bronchospasm जो कि एसोसिएटेड है आपका क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज से। और ड्रग के नाम है दोस्तों एड्रोफोनियम, इप्राट्रोपियम, एम्बिनोनियम, प्रोपैंथिलीन और होमाट्रोपिन।
तो कौन सी ड्रग है जो ब्रोंकोस्पाज्म में जनरली यूज होती है? और इसका राइट आंसर है दोस्तों ipratropium. Question number two, all of the following adverse effects are manifestation of cholinergic agonist except. Except और नॉट का हमेशा ध्यान रखिएगा, जल्दीबाजी में हमेशा गलती होती है, ये हमेशा मैं पॉइंट आउट करता हूँ। तो all of the following adverse effects are manifestation of cholinergic agonist except bradycardia, bronchoconstriction, xerostomia, lacrimation या मायोपिक एकोमोडेशन। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा मैनिफेस्टेशन नहीं है कॉलिनर्जिक एगोनिस्ट का। और इसका राइट आंसर है दोस्तों xerostomia. Question number three, which of the following drugs is considered to be the agent of choice for anaphylactic reactions? Clonidine, isoproterenol, epinephrine, phenylephrine या टर्बुटालिन। एनाफिलेक्टिक रिएक्शन के लिए इसमें से कौन सी ड्रग यूज की जाती है? क्लोनिडीन, आइसोप्रोटेरेनॉल, इपिनेफ्रिन, फिनाइलएफ्रिन या टर्बुटालिन। और इसका राइट आंसर दोस्तों epinephrine. Question number four, which of the following neuromuscular blocking agents can cause muscarinic responses such as bradycardia and increased glandular secretion? तो इसमें से कौन सा न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकिंग एजेंट है जो कि आपका मस्करेनिक रिस्पॉन्स शो करता है, जैसे कि ब्रेडिकार्डिया हो गया या इंक्रीज्ड ग्लैंडुलर सिक्रीशन हो गया। और ड्रग्स के नाम है ट्यूबोक्यूरिन, सक्सिनिलकोलिन, पैंक्यूरोनियम, डेकामिथोनियम और गैलामीन। और इसका राइट आंसर दोस्तों succinylcholine. Question number five, which of the following agents would not be appropriate in the treatment of glaucoma? तो ग्लूकोमा में कौन सा ड्रग इसमें से यूज नहीं होता है? एट्रोपिन, पिलोकार्पिन, फिस्टोगिमीन, टिमोलॉल या इपिनेफ्रिन। और इसका राइट आंसर है atropine. Question number six, adverse reaction to atropine include all of the following except photophobia, dry mouth, sedation, diarrhoea या टैकीकार्डिया। तो एट्रोपिन में इसमें से कौन सा एडवर्स रिएक्शन नहीं शो होता है? फोटोफोबिया, ड्राई माउथ, सीडेशन या डायरिया और टैकीकार्डिया। तो दोस्तों tachycardia is not seen in atropine as a adverse effect. Which of the following drug is a volatile substance that is administered by inhalation? तो इसमें से कौन सा सब्सटेंस है जो कि वॉलेटाइल है और वो इनहेलेशन के द्वारा एडमिनिस्टर्ड किया जाता है? थायोपेंटल, हेलोजेंथेन, एल्प्राजोलम, ब्यूसीप्रोन।
And the right answer is halothane. Question number 8, the brief duration of action of an ultra short acting barbiturate is the result of. तो आपको बताना है कि जो ब्रीफ ड्यूरेशन एक्शन दिखाई देता है अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग बार्बिट्रेट का, वो किस चीज़ का रिजल्ट है। ठीक है, slow rate of metabolism in the liver, low lipid solubility resulting in a minimal concentration in the brain, high degree of binding to plasma proteins, rapid rate of redistribution from the brain owing to its high liposolubility, slow rate of excretion by the kidneys. और इसका राइट आंसर है दोस्तों rapid rate of redistribution from the brain owing to its high liposolubility. Question number 9, which of the following mechanism of action mechanism of action is true and most likely contributes to the treatment of Parkinsonism? तो इसमें से कौन सा आपका ऑप्शन है जो कि ट्रीटमेंट ऑफ पार्किंसोनिज्म के लिए होता है, यूज़ होता है, साथ ही साथ उसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन यहाँ पे सही बताया गया है। The direct acting dopaminergic agonist amantadine mimics the activity of striatal dopamine और anti-muscarinic activity of diphenhydramine contributes to the restoration of striatal dopaminergic cholinergic neurotransmitter balance, or striatal H1 receptors are blocked by the antihistaminic trihexyphenidyl, or option number D, the ergoline bromocriptine stimulates the release of striatal dopamine from intact terminals, or option number E, the ability of dopamine to cross the blood-brain barrier allows it to restore striatal dopaminergic cholinergic neurotransmitter balance. दोस्तों आपको बताना है इसमें से पार्किंसोनिज्म का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन ड्रग के साथ कौन सा सही है यहाँ पे। और दोस्तों यही है वो RANKER SERIES जो बच्चे नए मैं बता दूं, ये जो हम लोग RANKER SERIES कर रहे हैं तो इसी का pdf जितने भी आज तक हुए हैं उसी pdf को कंपाइल करके आपके पास डेढ़ हज़ार तक के mcq बनते हैं और वो mcq आप कर लोगे दोस्तों तो हंड्रेड परसेंटेज वहाँ पे क्वालिफाई हो जाओगे। साथ ही साथ दोस्तों आपकी रैंक बहुत अच्छी आने वाली, क्योंकि वो सब कुछ वहाँ पे कवर कर रहा है। वहाँ पे सारे सब्जेक्ट के RANKER SERIES आ चुके हैं, अभी आते ही जाएंगे। तो ये सब क्या है कि सब कुछ कवर कर लेगा, थ्योरेटिकल पोर्शन में इतना जाने की ज़रूरत भी आपको नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है option number B, the anti muscarinic activity of diphenhydramine contributes to the restoration of striatal dopaminergic cholinergic neurotransmitter balance.
Question number 10, all of the following adverse effects are associated with the use of levodopa except sialorrhea, orthostatic hypotension, delusion, confusion and depression, dyskinesia and dystonia, livedo reticularis. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों लीवडो रेटिकुलरिस एडवर्स इफेक्ट इस पे से इसका कुछ लेना देना नहीं है। Rizatriptan is effective in treating migraine, migraine headache by directly vasoconstricting involved blood vessels, inhibiting the release of inflammatory neurotransmitter, directly blocking pain transmission, all of the above या इसमें से कोई नहीं, none of the above. और इसका राइट आंसर है दोस्तों all of the above. Question number 12, which of the following drugs based on its mechanism of action is effective in treating diarrhoea predominant irritable bowel syndrome? Tegaserod, naratriptan, alloxan, all of the above या none of the above. तो इसमें से कौन सी ड्रग है based on its mechanism of action जो कि यूजफुल है for treating diarrhoea predominant irritable bowel syndrome? और वो ड्रग है दोस्तों alosetron. Question number 13, which of the following salicylates have been linked to male reproductive toxicity with chronic dosing? Aspirin, diflunisal, sodium thiosalicylate, olsalazine, sulfasalazine. कौन सा सैलिसिलेट है जो कि लिंक्ड है for the male reproductive toxicity with chronic dosing? और इसका राइट आंसर है sulfasalazine. Question number 14, aspirin exerts its antiplatelet effect by inhibiting cyclooxygenase, COX-2, COX-3 या प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस और ल्यूकोट्राइन सिंथेसिस। और इसका राइट आंसर है दोस्तों COX-1 means cyclooxygenase 1। Question number 15, acetaminophen has advantage over aspirin or other non-steroidal anti-inflammatory drugs by virtue of its relative lack of antiplatelets effects, relative lack of gastrointestinal ulcerative effects, being a safe alternative for children with viral infections, all of the above या none of the above.
और इसका राइट आंसर दोस्तों all of the above. Question number 16, acetaminophen toxicity is characterized by profound vasoconstriction and pain, severe abdominal cramping and diarrhea, central nervous system stimulation and seizures, profound liver damage and failure, या all of the above. और इसका राइट आंसर है profound liver damage and failure. Question number 17, which of the following anti-gout medications is specifically used in acute attacks? Colchicine, allopurinol, probenecid, all of the above or none of the above. Anti-gout medication. And the right answer is colchicine. Question number 18, which of the following anti-gout medication acts by decreasing serum level but increasing urine levels of uric acid, thus increasing the risk of kidney stone development? Colchicine, allopurinol, probenecid, all of the above या none of the above. कौन सा इसमें से एंटी गाउट मेडिकेशन है जो कि एक्ट करता है, जो कि काम करता है बाय डिक्रीजिंग सीरम लेवल, लेकिन वो इंक्रीज कर देता है urine level of uric acid, जिसकी वजह से किडनी स्टोन होने का खतरा बढ़ जाता है। तो वो कौन सी ड्रग है? और इसका राइट आंसर है दोस्तों वो है probenecid. Question number 19, the non-steroidal anti-inflammatory drugs as a class are anti-inflammatory primarily through their ability to inhibit. तो दोस्तों आपसे पूछा जा रहा है कि non steroidal anti inflammatory drugs है, उनको हम उस क्लास में रखते हैं, तो जो उनका ये नेचर है एंटी इन्फ्लेमेटरी का, वो किस लिए है, वो क्या चीज़ इनहिबिट करते हैं? Cyclooxygenase 1, COX two, COX three, leukotriene synthesis या थ्रोम्बोक्सेन सिंथेसिस। और इसका राइट आंसर दोस्तों COX two. Question number 20, the selective cyclooxygenase inhibitors have been associated with which of the following adverse drug reaction? Severe ischemic colitis, torsade des pointes, cardiovascular thrombotic events, acute liver failure, Churg-Strauss syndrome. तो आपको बताना है कि कॉक्स टू इनहिबिटर जो होते हैं वो किस चीज़ से, किस एडवर्स ड्रग रिएक्शन जो कि यहाँ पे शो हो रहा है उससे एसोसिएटेड है। और इसका राइट आंसर है कार्डियोवैस्कुलर थ्रोम्बोटिक इवेंट्स है। Question 21, which of the following statement concerning drug metabolism is true? तो ड्रग मेटाबॉलिज्म के रिगार्डिंग यहाँ कौन सा ऑप्शन है जो कि सही है? Generally a single metabolite is excreted for each drug administered.
Often a drug may undergo a phase 2 reaction followed by a phase 1 reaction. Drug metabolizing enzymes are found only in the liver. All metabolites are less active pharmacologically than their parent drugs. Phase 1 metabolites more likely are able to cross cellular membranes than phase 2 metabolites. और इसका राइट आंसर है दोस्तों option number E, phase 1 metabolites more likely are able to cross cellular membranes than phase 2 metabolites. Question number 22, which of the following metabolites would be the least likely excretion product of orally administered aspirin? Glycine conjugate, ester glucuronide, unchanged drug, ether glucuronide, hydroxylated metabolite. और इसका राइट आंसर है दोस्तों unchanged drug. Question 23, sulfasalazine is a product prodrug that is activated in the intestine by bacterial enzymes. The enzyme most likely responsible is azoreductase, pseudocholinesterase, N-acetyltransferase, beta-glucuronidase, methyltransferase. तो क्वेश्चन आपसे कह रहा है दोस्तों कि जो सल्फासलाजाइन है वो एक प्रोड्रग है जो कि इंटेस्टाइन में एक्टिवेट होती है बाय बैक्टीरियल एंजाइम से। तो वो जो एंजाइम है वो कौन सा है? एजोरिडक्टेज है, स्यूडोकोलिनेस्टरेज है, एन एसिटिल ट्रांसफरेज है, बीटा ग्लूकोरोनिडेज है या मिथाइल ट्रांसफरेज है। और इसका राइट आंसर है दोस्तों azoreductase. Question number 24, chloramphenicol is considered to be toxic in infants, grey baby syndrome. This is due to tissue accumulation of unchanged chloramphenicol resulting from an immature metabolic pathway. Which are the following enzyme would most likely be deficient? Pseudocholinesterase, glucuronyl transferase, N-acetyltransferase, azoreductase या मिथाइल ट्रांसफरेज। तो दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है कि जो क्लोरामफेनिकॉल है वो इन्फेंट्स में टॉक्सिसिटी क्रिएट कर देती है, जैसे कि ग्रे बेबी सिंड्रोम। अब ये होता क्यों हुआ? क्योंकि वो वहाँ पे अनचेंज्ड फॉर्म में, क्लोरामफेनिकॉल फॉर्म में वहाँ पे रह जाती है, क्योंकि जो आपके इन्फेंट्स होते हैं उसमें इमेच्योर मेटाबॉलिक पाथवे होता है। ठीक है, तो ये पूछा जा रहा है कि which of the following enzymes, इसमें से कौन से एंजाइम है जिसकी कमी होने की वजह से वहाँ पे क्लोरामफेनिकॉल आपका टॉक्सिसिटी प्रोड्यूस करती है। और इसका राइट आंसर है दोस्तों glucuronyl transferase. Now question number 25, which of the following therapeutic advantage cannot be obtained by the use of prodrug? Increased oral absorption, increased water solubility, increased duration of action, increased potency या increased palatability. तो आपसे पूछा जा रहा है कि जो प्रो ड्रग है आपको पता है कि काफ़ी हेल्पफुल होता है, लेकिन प्रो ड्रग की वजह से यहाँ पे कौन सी ऐसी प्रॉपर्टी है जो कि इंक्रीज नहीं होती है।
और इसका राइट आंसर है दोस्तों कि पोटेंसी में कोई इफेक्ट नहीं पड़ता, वो वहाँ पे इंक्रीज़ नहीं होती है। तो दोस्तों ये था आज का आपका NIPER का टोटल मतलब RANKER SERIES था ये यहाँ पे। और मैं आपसे बता देना चाहता हूँ कि जो NIPER का स्टडी मटेरियल है दोस्तों वो मात्र 599 में अवेलेबल है। GPAT का स्टडी मटेरियल 999 में है दोस्तों। इनको लेके आप अपनी पढ़ाई स्टडी शुरू कर दीजिए। लॉकडाउन के भरोसे मत बैठिएगा, मैं बार बार यही कह रहा हूँ। अपना समय जो है दोस्तों वो आप यूटिलाइज़ कर लीजिए। अभी की मेहनत है, फिर दोस्तों आपको आराम से कुछ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जो दूसरे स्टूडेंट हैं जो क्वालिफाई नहीं कर पाएंगे उनका जो दिक्कत होती है, जो परेशानी होती है दोस्तों, वो आपको नहीं झेलनी पड़ेगी, क्योंकि आगे चल के बहुत दिक्कत होने वाली है अगर आप यहाँ पे एग्जामिनेशन नहीं क्वालिफाई कर पाते हो। इसलिए दोस्तों अभी कोशिश करके, अभी मेहनत करके आप अपना जो कैरियर है उसका ग्राफ बना लीजिए। और उससे अच्छी बात सबसे पहले आपके लिए वो सबसे अच्छी बात होगी, फिर वो हमारे लिए भी अच्छी बात होगी, क्योंकि आप हमारे प्लेटफॉर्म से निकले हैं तो उस चीज़ के लिए हमें भी अच्छा लगता है। तो दोस्तों ये चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ जो आपके कमेंट वगैरह हैं तो वो ज़रूर हमें बताइएगा, जो क्वेरी वगैरह है ज़रूर हमसे पूछिएगा, ताकि हमें पता चले दोस्तों कि आपको क्या चीज़ की शॉर्टेज है, किस चीज़ की हेल्प चाहिए। Thank you, take care, bye bye.